तो आप क्या जानना चाहोगे सोसल मेडिया पे बाइरल बोई सोनु कुमार के बारे में अगर जानना चाहोगे तो मैं बताने का जोसिस जरूर करूंगा सोनु कुमार एक मेडिल कलास फेमेली से बिलोग करता है जिनके पास ना पैसा है ना कुछ है लेकिन उनका सपना बहुत बढ़ा है आयेस अपिस्टर्स बनना चाहता है एक दूद बेचने वाले के बच्चा जब आयस का सपना देख सकता है तो हम क्यों नहीं देख सकते और इसी सोच के साथ ग जानकारी लेते हैं इससे पहले आप कुछ वीडियो की लिप देख लिजे कि आप दोस्तों जी सुमर में बच्चे की सोच टक डेवलप नहीं होती है उन्होंने अपना फ्यूचर को भी डिसाइड कर लिया कि मुझे आगे जाकर बनना क्या है दोस्तों आज हम बात करने वा प्रॉक्स दस साल का बच्चा है जिनका डेटबबत में बता देता हूं एक-एक-दुहजर गारव में उनका जन्म है बायोग्राफी क्या है कैसे फेमेली से बिलोंग करते हैं दोस्तों इनके बारे में बताने से पहले मैं इनका पूरा बायोग्राफी को आपको डिसकस करत है और उस बच्चे के सोच को मैं सलाम करता हूं कि इतनी बड़ी सोच रखने वाले बंदे मैं आज तक कभी नहीं देखा इतने सोटी सी उम्र में जो इन्होंने इतना बड़ा सोच रखा और सीधे तोर पर इनका बाइरल होने का जो बात आई है बाइरल होने की बात हुई वो सीधे तोर पर सीएम को बोल दिया कि सर मुझे पढ़ना है मुझे पढ़ाई के लिए रिक्वार्मेंट की बहुत जरूरी है मुझे एक आगे जाकर आईस ओपिसस बढ़ना है सुनिये नितिश कुमार जी को क्या कहा बिहार के सीएम को सीधे तोर पर क्या कहा तो वीडियो में आपने देख लिया कि क्या कुछ बोला बंदे ने और बोलने का जो एक्टिंग था बोलने का जो स्टाइल था काफी एट्रेक्शन था और इनके बोलने के बाद ही CM ने उनका जो भी रिक्वार्मेंट था वो कंप्लीट करने के लिए हामी भरी है और ये संदर की फेमस होने की जो जगा मिलेना काफी अच्छा था बता दूं कि बिहार के CM नितिस कुमार जी किसी कार्यकरम के दोरान उनके गाउं गय हुए थे और गाउं गय हुए थे उतने भीड के बीच में उन्होंने सीधे तोर पर ये सोच कैसे डवलप के लिए कि मैं अगर जिसके चलते CM को सीधे तोर पर बोल दिया तो CM ने भी हाई भरी और बोला पिसर्स को जोगी भी रिक्वार्मेंट हो इसको कम्प्लीट किया जाए और करने के बाद ही इन बच्चों का भविस्तों के साथ किसी के साथ खिलवार नहीं हो इसके लिए CM भी अपना एहमियत दि से पूरे इंडिया भर में चर्चित है अभी के टाइम में और इनका फेमेली बेगराउंड काफी नाजूक है बहुत ही दैनिये इस्ति थी है फेमेली का बेगराउंड पापा है मम्मी है और सोनु कुमार जी है और भी कोई है तो मुझे नहीं पता पर इनके बारे में और ज्यादा हम जानते हैं इनका फेमेली बेगराउंड बता दूं कि इनके पापा दूद बेचने का काम करते हैं घर घर जाकर दूद बेचते हैं और दूद बेचकर इतना बड़ा वह पैसा इकठन नहीं कर सकते कि वह किसी प्राइबेट सेक्टर में पढ़ा पाया प्राइबे के बारे में और कुछ भी जानते हैं ये बंदा 6th class में पढ़ता है और 6th class के पढ़े के साथ साथ ही वह 5 के बच्चों को पढ़ाता भी है 30 स्टुडेंट को पढ़ाता भी है और जिस पैसे उनको जो पढ़ाने के बाद जो पैसा मिलता है उसे उपने पढ़ाए लिखाई और घर के काम में भी अपना योगदान देता है दोस्तों ऐसे बंदों बहुत ही कम नजर आते हैं क्योंकि इतने बड़े बेड़े उम्र में भी कोई कुछ नहीं कर पाता लेकिन दस साल के उम्र में ही उन्होंने इतना कुछ कर दिखाया जो एक बड़े आदमी को सोचना पड़त उस सपना को पूरा करने के लिए अपने ड्रीम को कंफिलीट करने के लिए और जितने भी सपोर्ट उनको सीएम की तरफ से मिल रहा है और भी जितने भी नियूज बगरा की तरफ से मिल रहा है उनके लिए काफी अच्छा है और उनका फ्यूचर है काफी अभी ब्राइट द इधे देगी तो दोस्तों ऐसे बंदे कोनों काफी ज्यादा अच्छा लगता है और इस तरह के बंदे के लिए सेलूट है दिल से कि इतना कुछ कर दिखाया इस छोटे से उम्र में मुझे दिल से इनका सुक्रियादा करता हूं कि इनका भविस में जो कुछ भी सपना है वो कम कर दो बंदे में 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 से लिए ल değ गतते है बंदेisches के विर 시간